हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कोरोना महामारी के विषय में। आज इंडिया में इतनी भयंकर स्थिति हुई हुई है, चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ, लेकिन इस स्थिति में सोचो कि हम क्या कर रहे हैं। आज आप जहां देख लो, व्हाट्सएप देख लो, फेसबुक देख लो, यूट्यूब देख लो, हर जगह लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ सलाह दे रहे हैं। दोस्तों, ये सलाह देने का काम है। इस वक्त अपने देश में इतनी भारी pandemic विपदा आई हुई है और इस वक्त इस देश को आपकी सलाह की जरूरत है? नहीं दोस्तों, आपके साथ की जरूरत है। इस वक्त सलाह नहीं, साथ दीजिए दोस्तों। आज आजकल हर कोई केंद्र सरकार को सलाह दे रहा है, राज्य सरकार को दे सलाह दे रहा है, अपने लोकल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सलाह दे रहा है कि इतने बेड्स होने चाहिए, इतने ऑक्सीजन प्लांट होने चाहिए थे, इतने डॉक्टर्स होने चाहिए थे, इतने नर्सेज होने थे चाहिए थे। क्या इतनी बड़ी विपदा में यह पॉसिबल हो सकता था? दोस्तों, अगर गवर्नमेंट को और सबको पता होता कि इतनी बड़ी विपदा आएगी तो वो सारी व्यवस्था पहले से कर रखते थे ना। ये तो एक प्राकृतिक आपदा है, अचानक आई हुई आपदा, तो कैसे इतनी सारी व्यवस्था एक साथ हो जाती है? इस वक्त दोस्तों सलाह की नहीं, देश को आपकी जरूरत है, आपके साथ की जरूरत है दोस्तों। एक बात जरूर ध्यान रखना, जब 2020 में फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन में भी कोरोना आया था, वो सबसे विकसित देश हैं इस दुनिया के, लेकिन क्या हुआ, एक साथ आई इस विपदा ने उनको भी झकझोर दिया। उनके पास भी इतने संसाधन नहीं थे और बड़ी भारी मात्रा में मौतें हुई। तो क्या हुआ, वो भी वो भी उस सिचुएशन से निकले, इस संकट से निकले। किसी भी देश के पास में इतने बड़े संसाधन नहीं होते कि एक साथ इतने पेशेंट आ जाए तो उनको हैंडल कर सके। हर चीज एक सीमित रूप में ही होती है दोस्तों। इसलिए अभी गवर्नमेंट और सरकार को और डॉक्टर्स और नर्सों को दोष न दे, उनकी एक कमियां ना निकाले। वो कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा कर रहे हैं आपके लिए। अभी देश को सिर्फ आपके साथ की जरूरत है, न कि सलाह की जरूरत है। दोस्तों, अभी एक बात सोचिए, अगर आपके घर में अगर आग लगी हो तो आप क्या करेंगे? आप सलाह देंगे? नहीं, आप आनन फानन में पानी ढूंढेंगे, आग को बुझाने की कोशिश करेंगे, अपने दोस्तों को फोन करेंगे, अपने रिश्तेदारों को फोन करेंगे, अपने पड़ोसियों को फोन करेंगे कि हमारी मदद करिए। क्या उस वक्त आप सलाह देंगे? तो यही सिचुएशन अभी अपने देश में हुई है। अभी सलाह देने का काम नहीं है दोस्तों, अभी अपने देश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहने का वक्त है।
तभी इस सिचुएशन, तभी इस महामारी से हम पार पाएंगे। अब कैसे खड़े रहें? अगर आपको ज़रूरत नहीं है बाहर जाने की तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। और अगर बाहर जाना ही है किसी काम से, अभी फैक्ट्रियाँ चल रही है, बहुत सारे काम चल रहे हैं, लोग बाहर जा रहे हैं, कोई बात नहीं, आप जाइए, मास्क लगा के जाइए, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करिए, सैनिटाइज हाथों को करते रहिए। तो यही तो गवर्नमेंट का साथ देने का वक्त है। इस तरीके से आप गवर्नमेंट का साथ दे सकते हैं। अभी मैं एक छोटी सी एक कहानी बताता हूँ आपको। एक बार एक पंछी के बच्चे समुद्र में गिर जाते हैं। अब समुद्र में गिर जाते हैं तो पंछी क्या करता है कि एक एक बूंद लेके बाहर डालता है, एक एक बूंद लेके बाहर डालता है। तो एक दूसरा पंछी आता है, वो कहता है कि यार क्या पागलों जैसी हरकतें कर रहा है, तेरे एक बूंद से निकालने से क्या वो ये समुद्र सूख जाएगा? तो वो क्या कहता है दोस्तों कि सलाह की जरूरत नहीं है, देना हो तो साथ दो। अब ये बात सुन के वो दूसरा पंछी भी उसके साथ में लग जाता है। ऐसे करते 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 लाखों पंछी वहां से समुद्र से बूंद उठाते हैं, बाहर डालते हैं, समुद्र से बूंद उठाते हैं, बाहर डालते हैं। तो जब ऊपर से गरुड़ भगवान, पक्षियों के राजा, ये सब देखते हैं, वो भी आते हैं। तो वो कहते हैं उन पंछियों को कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, तुम्हारे एक एक बूंद से निकालने से ये समुद्र नहीं सूख जाएगा। उन्होंने कहा था, राजन अगर देना हो तो साथ दो, इस वक्त आपके सलाह की जरूरत नहीं है, आपके साथ की जरूरत है। तो ये देख के खुद गरुड़ भी उसी काम में लग गए। अब ये लग गए तो विष्णु भगवान ने कहा कि गरुड़ अगर तुम जाओगे तो मेरा काम कैसे होगा? तो वो भगवान को क्या कहते हैं, भगवान इस वक्त आपके सलाह के नहीं, साथ की जरूरत है। अब ये देख के खुद विष्णु भगवान भी आ जाते हैं। अब जब वो आ जाते हैं तो समुद्र खुद डर जाता है। समुद्र डर जाता है तो समुद्र कहता है कि नहीं मुझे क्षमा करिए, और वो उन पंछी के बच्चों को बाहर निकाल देता है। तो ये ताकत होती है दोस्तों साथ की। इस वक्त सलाह न दें, साथ दें। इस वक्त देश के आपके साथ की जरूरत है दोस्तों। तो ये क्या है? ये एक प्राकृतिक कोरोना क्या है? एक प्राकृतिक आपदा है, ये अचानक आई है। इस अचानक आई हुई आपदा में आपको सरकार का साथ देना है, उनके साथ खड़े रहना है। सरकार को कोसना है तो बाद में भी कोस लेंगे, अभी अपने घर में विपदा, अभी आप ये सोचो कि यार ये देश के ऊपर विपदा नहीं है, ये अपने घर में, अपने घर के ऊपर विपदा ही है। तो ये सोचो कि हमें इस विपदा से कैसे निकलना है, मेरे घर में इस विपदा को कैसे मैं बाहर निकालूं, ये सोचने का वक्त है, न कि ये न कि ये कहने का वक्त है कि सरकार क्या कर रही है, सरकार को ये करना था, सरकार को वो करना था। दोस्तों इस वक्त ऐसा वक्त नहीं है, और प्लीज़ इस वक्त ऐसे कोई नुक्स और ऐसी कोई कमियां ना निकाले। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट का साथ दे, इस वक्त आपके साथ देने की जरूरत है।
साथ कैसे भी तरह हो सकते हैं, आपके आसपास कोई कोविड पेशेंट हो तो उसकी मदद करिए। जिस तरीके से आप मदद कर सकते हो उस तरीके से मदद करिए। आप पैसा ना दे सकते हो तो फिजिकल मदद करिए, फिजिकल मदद ना दे सकते हो तो और किसी न किसी के तरह से उनकी मदद करिए। हर जगह इस सिचुएशन में दोस्तों गवर्नमेंट हर जगह नहीं पहुंच सकती है। इस वक्त आपके उसके साथ की जरूरत है। इतने सारे पेशेंट एक साथ अगर आ जाए तो गवर्नमेंट क्या करेगी? सवा अरब की आबादी है अपने देश की, उस सवा अरब की आबादी में इतने से डॉक्टर, इतने से नर्सेज और इतनी सी गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ क्या करेंगे दोस्तों? इस वक्त आम पब्लिक को भी गवर्नमेंट के साथ कंधे से कंधे मिला के चलना होगा, तभी इस महामारी से हम पार पाएंगे। हम 26 जनवरी और 15 अगस्त को देशभक्ति दिखाते हैं, वो देशभक्ति बिल्कुल अच्छी बात है, आप दिखाते हो, लेकिन ये वक्त भी देशभक्ति दिखाने का वक्त है, देश के प्रति अपने कर्तव्य को निभाने का वक्त है। इस वक्त आपको देशभक्ति दिखानी है, इस वक्त आपको देश के साथ कंधे से कंधे मिला के चलना है, इस वक्त आपको लोगों की मदद करनी है और सरकार की मदद करनी है। इसीलिए दोस्तों, जो दे दे साथ ये भारत, फिर मुस्कुराएगा भारत।